सेल्फ वास्तु कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है। अक्टूबर वाला बैच के लिए सेल्फ वास्तु आप सीखें। बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। एक ही चीज है, एक ही शास्त्र है जो कहीं ना कहीं आपके ज्योतिष शास्त्रों कहीं ना कहीं फेल करता है, वो है वास्तुशास्त्र। सबको बेसिक प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, प्लेसमेंट पता होना चाहिए, ताकि हो सकता है अच्छी दशा हो, लेकिन अच्छी दशा कुछ हमको दे नहीं रही, वो क्यों नहीं दे रही? वास्तु डिफेक्ट है, रॉन्ग प्लेसमेंट है। वास्तु हवन शांति का तरीका भी बताऊँगी, कोई ऐसी बात नहीं, व्हाट्सएप करो या नॉर्मल मैसेज करो, कॉल मैं उठा नहीं पाती। आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, आज मैं करियर को पकड़ना चाहूँगी। कोई बुरी बात नहीं है, हर एक इंसान तरक्की कौन नहीं चाहता, तरक्की हर बंदा चाहता है। पढ़ाई लिखाई क्यों करता है, इतने कोर्सेज क्यों करता है? इसीलिए करता है ना कि एक अलग मुकाम पे पहुँच पाओ। कितने लोग हैं मेहनत कर रहे हैं, कोई कमी नहीं छोड़े, कर्म पक्ष में कोई कमी नहीं है, उस लेवल की ग्रोथ मिल नहीं पा रही। जहाँ पर है वहीं पर वहीं वहीं के वहीं अटके हुए हैं। दस साल पीछे अगर मुड़ के देखें, पंद्रह साल पीछे मुड़ के देखें, वहीं के वहीं अटके हुए हैं। मान लो छठे भाव का सूर्य है तो वो क्या करेगा? वो पहली चीज तो कहीं पर टिकने नहीं देगा। और मुसीबत वाली बात तो ये है कि हालात ही ऐसे बन जाते हैं, जहां से छोड़ा है वहीं पर काम करना पड़ जाता है और बातें सुननी पड़ जाती हैं। आपका तीसरे भाव में अगर शनि आकर बैठ गया तो वही वो अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स देगा, कहीं पनपने नहीं देगा। दसवें भाव का अगर सूर्य है और अगर सूर्य अकेला बैठा है तब भी ये हालात होंगे। एक इंसान, उसका तो पहली चीज तो हिम्मत ही नहीं करेगी कि मैं कुछ कर पाऊं, उसका ध्यान कभी इधर जाएगा उधर जाएगा, हर चीज में माहौल में कमियां निकालेगा। यही कहीं ना कहीं सूर्य शनि काम करता है, यही कहीं ना कहीं बुध शनि काम करता है। और जी नहले पे दहला, अगर मन, मंगल अगर चंद्रमा के साथ कनेक्ट हो गया तो फिर तो उसको लगेगा अरे यार भाड़ में जाए पूरी दुनिया, मेरे बस की बात नहीं है, उसकी हिम्मत ही साथ नहीं देगी। वो कहते हैं ना, जो लोग होते हैं रो रो के गुस्सा निकालते हैं, छोटी छोटी चीजों पे एकदम इम्पल्सिव डिसीजन लेकर सबको छोड़ छाड़ के आ जाते हैं, ये कहीं ना कहीं कराता है। अब चलो भाई ये नेचर हमारी बिल्कुल नहीं है, बट फिर भी क्या सूफी बंदे बन के बैठे हुए हैं, और एक इंसान क्या करेगा, बट फिर भी लक फैक्टर साथ नहीं दे रहा। इसका एक और कारण है मुख्य ग्रह की कमजोरी। आपका सूर्य मंगल आप देखोगे, अगर अच्छी जॉब चाहिए, अच्छी तरक्की चाहिए तो कौन सा प्लेनेट देखोगे? वो देखोगे सूर्य और मंगल, एज सिंपल एज that. मुख्य ग्रह अगर आपका कमजोर होकर बैठ गया तो सूर्य अच्छा हो, मंगल अच्छा हो, बृहस्पति अच्छा हो, तब भी उतना रिजल्ट नहीं दे पाए, दे पाएगा। पीछे भी मैंने बहुत बार मुख्य ग्रह के बारे में आपको बताया है कि मुख्य ग्रह कैसे देखेंगे। मुख्य ग्रह होता है आपका, फर्स्ट होता है असेंडेंट, आपका, आपका जो फिफ्थ हाउस में कौन सी राशि आ रही है, वो राशि का लॉर्ड क्या है। जैसे आप अगर टॉरस हो, टॉरस असेंडेंट हो, तो टू आपका असेंडेंट में आया, आपके पांचवें भाव में क्या लिखा होगा, छह, तो छह का कौन है मालिक, बुध। बुध के कौन है देवता, कौन है, गणपति जी, तो गणपति जी की आराधना शुरू करो, बुध के दान करने शुरू करो। मतलब कहने का मतलब ये है, मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ बाबा, अंधाधुन उपाय करना और सिर्फ उपाय पे डिपेंड करना, ये कहाँ की समझदारी है। मैं उसके बिल्कुल अगेंस्ट हूँ, क्योंकि देखो एक चीज मैं आपको अपना समझ के समझा रही हूँ, अगर एक इंसान को विशेष तरक्की नहीं मिल पा रही उसका डेफिनेटली वाली बात है, उसका बारहवां घर आठवां छठा मिला हुआ है, उसके मोस्ट ऑफ द प्लेनेट में या तो ये वाला कॉम्बिनेशन होगा या तो उसकी महादशा अंतर्दशा में ये वाला कॉम्बिनेशन होगा कि उसका एक लेवल अप हो नहीं पा रहा, वो पकड़ छोड़ पकड़ छोड़ की सिचुएशन उसकी कहीं ना कहीं चल रही है। अब सबसे पहली चीज क्या करेंगे, सूर्य को बलि करते हैं पहली बात तो, है ना। भाग्य पक्ष, भाग्य का राजा कौन? सूर्य, चंद्रमा। अब सूर्य को बलि करने के लिए आपको एक बेहतरीन चीज, आज बड़ा आपको ताज्जुब होगा कि ये क्या है, बट ये क्या है, हाँ, ताज्जुब ना करें, आप करें, आप करें और देखो आपका लक कैसे साथ देगा। शर्त वही है, सारा कुछ भाग्य पे नहीं छोड़ोगे, अपने को तोड़ना पड़ता है, अपने को बिल्कुल वो कहते हैं ना घसीटे मारने पड़ते हैं, पड़ते हैं। फिर इजी वे आउट जी बैठ गए, हमने ये जेब में रख लिया, हमने अपने पास रख लिया, हो गया चमत्कार, और टाइम जाएगा कुछ ना मिलेगा, सीधी बात। क्या करोगे? वैसे तो कायदा, कायदा क्या है? कायदा तो जी ये है कि आपने जो सोने का बना हुआ जो बंदर जी होते हैं, सोने का बना हुआ बंदर जी, वो आपने अपने जेब में रखना है, लाल रंग के कपड़े में लपेट के, और उसके मुंह पे, उसके मुंह पे, लिप्स पे स्पेशली मुंह पे लगा लो, जो लाल लिपस्टिक होती है वो लगानी है, फिर लाल कपड़े पे लपेट के अपने अपने जेब में रखना है। अब जी वैसी तरक्की नहीं मिल रही, करियर फ्रंट तो वैसी ढीला मामला चल रहा है, अभी कहाँ से लाएं सोने का? कोई बात नहीं, पीतल का तो ले सकते हो। अब बोलेंगे पीतल का बंदर जी कहाँ मिलेगा, हम चेक करके आए हैं, हम इंटरनेट पे चेक करके आए हैं, ऐसे हम नहीं बोल रहे पीतल का मिल रहा है, ऑनलाइन देख लो, जाकर देख लो, थोड़ा मेहनत मुशक्कत तो करोगे, वो भी नहीं करोगे ऐसे कैसे चलेगा। पीतल का फिलहाल ले लो, फिर थोड़ा सा अप फ्रंट जाएगा तो फिर आपको इतना तो समझ आएगा कि SHAEINA SETH जी ने जो बताया है, सेठ साहब ने बताया है, वो बिल्कुल बिल्कुल बराबर चीज़ है, मेरा तो हो रहा है, काम बन रहा है मेरा। तो जब वो काम बनने लग जाए तो फिर सोने का ले लें, फिलहाल के लिए तो पीतल का ले लो। पीतल, पीतल का छोटा सा बंदर जी लेकर उसके मुंह पे लिपस्टिक, लाल वाली जो लिपस्टिक है वो करके लाल कल-, कलर के कपड़े में लपेट के अपने आप जेब में रखें, या कुछ मुझे नहीं पता आप कैसे रखोगे बाबा, कोई स्लिंग बैग ले लो, वो अपने पास रखा करो, जहाँ पर बैठे हो वहाँ पर रख लिया करो, वो मुझे नहीं पता आप कैसे करोगे। स्लिंग बैग लो, छोटा सा ही अगर ले रहे हो तो चुन्नी में लपेट लो, कोई पॉकेट सी कर लो, that you have to see, that I can't tell you, but you have to do it and it will create magic in your life hundred percent. एक विचित्र बात बताती हूँ, साउथ वेस्ट दिशा का कटा होना, आज आप सुन लीजिए, कई लोगों से बात करो ना, अरे अरे शाइना जी बहुत पैसा आ रहा है, बहुत पैसा आ रहा है, बहुत पैसा, बहुत पैसा, तो बुरा मत मानना, हर्षद मेहता का भी आया था, हर्षल मेहता, हर्षद मेहता जो इनकी सीरीज भी आई थी अभी।
आप अगर देखो he was nowhere, वो कहीं पर भी नहीं थे, है ना? लेकिन उनको जो तरक्की मिली वो ऐसी स्टॉक मार्केट का वो इतना बंदा ऊपर चला गया कि क्या बताएँ, सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले। लेकिन आज मुझे आप एक छोटा सा जवाब दीजिए, उसने जो ये तरक्की देखी वो कितने साल की थी? वो करीबन सात साल की थी, जिसमें एक सब्जी वाला ठेले वाला भी मालो माल बन गया था, पूरे रिकॉर्ड तोड़ डाले ऐसे। लेकिन तुरंत सात साल के बाद उस इंसान के साथ क्या हुआ, कभी सोचो क्या हुआ? कोर्ट मैटर, पुलिस इन्वेस्टिगेशन, वो सीबीआई, वो फिर क्या क्या जितनी भी रेडें पड़नी, दुनिया भर की चीजें, he went to jail, he died in jail, correct? जो वास्तु जागृत होता है कब कब, वैसे तो कई बार तो तुरंत भी हो जाता है, बट मोटे तौर पे अगर देखा जाए तो सात साल के बाद, ढाई साल के बाद कहीं ना कहीं वो जागृत होता है, मोटे तौर पे अगर देखा जाए तो बराबर। आप मुझे बताइए, ये सात साल की जो उसने प्रगति देखी वो ज्यादा अच्छा था, उसका रिजल्ट देखो, यही साउथ वेस्ट का दिशा का कटा होना या डिफेक्ट होना कराता है। हो सकता है एक दिन में आपके एक लाख आए, ढाई लाख, एक लाख, ढाई लाख, पचास हजार, ये फलान ढिमकान हो, सतर्क हो जाओ। अगर साउथ वेस्ट की दिशा कटी हुई है और ये वाले हालात इनिशियली फट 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 पैसा आ रहा है, ओ सतर्क हो जाओ। वो ऐसा लपेटे चपेटे में ले लेगा ना, उसके बाद कुछ नहीं बचने वाला, उसके बाद कुछ नहीं बचने वाला। अब मैं तो यही आपको सजेस्ट करूँगी, भैया घर चेंज कर सकते हो तो कर दो जी, घर अभी एकदम से चेंज नहीं कर सकते। आपको मैंने बोला है ना, वो ग्लोब तो लगा लो, कम से कम ग्लोब तो लगाओ। मिट्टी कहीं पर जो साउथ वेस्ट का दिशा कटा हुआ है, फिलहाल के लिए एक बात बता रही हूँ, ग्लोब लगाओ वहां पर, थोड़ी सी सीमेंट कर दो, पहले मिट्टी रखो फिर थोड़ी सीमेंट करो, सीमेंट के अंदर ग्लोब जो है राइट साइड पे टिल्ट हुआ हुआ, ऊपर दोबारा से सीमेंट कर दो, इसका मतलब आपने वो धरती क्रिएट कर दी ना, धरती क्रिएट कर दी तो कम से कम उसने जो बिल्कुल एक बवंडर आपके जिंदगी में क्रिएट करना था उससे तो कई बार कहीं ना कहीं कट बच जाओगे। अब जब बच जाओगे पैसा आना शुरू होएगा, वो जो बिल्कुल ही खाली मामला करेगा, ये तो तय बात है। साउथ वेस्ट का डिफेक्ट जो है उसको नहीं एक इंसान को पता चलता वो क्या रिजल्ट देने वाला है। जैसे कहते हैं ना, वो वाला हिस्सा है ही नहीं, तो दिस इज नॉट नॉर्मल, आप समझे? तो ये कुछ कुछ चीजें जो हैं आपको जबरदस्त वे में हेल्प करेगी। अंतर्मन हीलिंग पे और भी चीजें डिस्कस करने जा रही हूँ, वहां पर हम लोग मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।